हमें तो यकीन नहीं हो रहा है। मुझे भी यकीन ही नहीं हो रहा है। कि उन्हें सब कुछ वुष्पा जी अभी तक नश चड़ा हुआ है। हमारे चाचा जी बैठ थे हमको सब विधया सिखा है। रुखी हम ठीक करते हैं यह जिए आराम से आराम से पक्का ना हम पर वरोसा कीजिए हो जागा ठीक हो जागा बिल्कुल छोड़े थोड़ा सा रखिए बहुत बढ़े हां बस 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 वैसे पुष्पा जी गल नहीं थाना में गायत दिवार प्रगे से चड़ गई तहां हो गय ठीक हो गया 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 ठीक हो ठीक है ठीक हो ठी बंदर हैं बंदर हैं बंदर हैं इसलिए तो उन्होंने पाल को सब कुछ बता दिया ना ताकि केस हमारे थाने से उनके थाने में ट्रांसफर हो जाए और फिर वो खेले अपनी तरीके से उसके साथ नहीं पुषपाजी हमें नहीं लगता हमारा दिल नहीं मानता करिश्मा से ऐसी नहीं है मैडम सर किसका दिल किसका दिल मानने के लिए तयार है यहां कोई भी नहीं मान सकता कि करिश्मा जी कभी ऐसा कर सकती है मगर जो सच्चा ही है वो टाल भी तो नहीं सकते ना सच्चा ही तो यह है कि करिश मजी उसी ताने की इंचारज है जिस थाने में आपके कागज्द स्वेरिफिकेशन के लिए गये थे तो अब बिना थाना इंचार्ज की अनुमत दी के पाल को कैसे पता चल सकता है कि आपके कागजात फरजी थे बिल्कुल सही बोल रही है आप उसपाजी ना मतलब थाना में कोई भी गत्ती बिधी हो उसका जिम्मेदार तो वहां का प्रभारी ही होता है ना हां तो चीते बताते हम तुमको जब से दूसरे थाने में ट्रांसफर हुई है ना हमारी लाडली बखुरा नी तब से तब से हमारी आँख भडग रही थी पता था हमें कोई ना कोई नया बखेडा जरूर खड़ा कर देगी अब देखो कर दिया उनके जलबाजी और नातजुर्बेकारी एक दिन पक्का हमें मरवाएगी देखो मैडम सर आप यहां उन पर लगामकस्के रखती थी अब वहां कउन है उन पर लगामकस्के के लिए कोई नहीं है कौन है उन्हां उन्हें बताने वाला क्या सही है क्या गल तो यह तो सब होगा रहेगा तो वह सिंग का इग न बिना आख बाले के हाथ अगर बटे लग तो यह तो सब होगा ही ना? अब अगर सांद खुला रहेगा, तो वह तो संङ गहा है ना? बिना आखवाले कहाथ अगर बते लग जाए, तो क्या हूँ? तो वह तो बोराई जाएगा! जैसी कि बोराई बोराई भूम रहे हैं तो लाडली करिश्मा जी मोड सहाँ! अरे हमारी प्यारी लाड़ली बहुरा नहीं कवाई तो हम वैसे भी क्या ही करेंगे पूछे के वही आपने ऐसा क्यूं किया क्यूं बताया उस नालाइक पाल को मैडम सर के बारे में वैस यही पूछेंगे वह प्यार से ऐसे आ रहे थे हम हम खुला सांड है? नहीं, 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 हम ना तो जुर्बेकार हैं, हम बहुत तेजी से चलते हैं, हम बिना आख के हैं, नहीं, नहीं, हमारे कहने का वह नहीं था, नहीं था, आप सबको लगता है कि हम बहुत गलत हैं, मतब कोई खुश नहीं है हमारा तरक्की से यहां पे, सबको ऐसे लग रह बंदर के हातोना को ही नूर लग गया हो जैसे नहीं नहीं देखिए अब आप गलत समझ रहें नहीं नहीं हम बिल्कुल सही समझ रहें पुश्पाजी यहां पे सब को ऐसा लगता है कि हमी है जो काम बिगारते हैं हमी सुच्वेशन बिगार देते हैं हमी उल्टा-फूल्टा कर देते हैं सब कुछ माफी मांगने आया थे हैं यह पे गलत से हमी दूर करने आया थे लेकिन इथना अच्छा विचार सुनके हमको लग नहीं रहा हमारी माफी की जरूरत हैं यहां तो वैसी हमें दोशी करार दिये बैठे हैं लोग करashma Singh आपको कोई दोशी करार नहीं कर रहा है और I am sorry लेकिन आपके sorry बोलने का आपको फायदा नहीं क्योंकि जो होना था वो तो हो चुका है सच बात यह है कि हम ये केस हार चुके हैं, इसलिए अब किसी के कुछ भी कहने से कोई फरक नहीं बढ़ता, क्योंकि ये केस अब सॉल्व नहीं हो सकता नहीं नहीं मैडम सर बिल्कुल सॉल्व हो सकता है, दौली को इंसाफ मिल सकता है, उस पाल को सजा मिल सकता है, अगर आप ये केस हमें ट्रांसफर करती हैं तो हम अपने तरीका से इसको निप्टा सकते हैं देखा, देखा चीते, देखा, अखिर आ गई ना असलियत जबान पे, यही मकसद था ना आपका, आपने इसलिए वकान भरे ना उस पाल के, ताकि ये केस हमारे ठाने में से आपके ठाने में ट्रांसफर हो जाए, लेकिन ये याद रखे मैडम, ये लोक्नांतरिक देश है, जहां जनता के आवाज भगवान के आवाज होती है, इसलिए हम आपका विरोथ करते हैं, और आप इस अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाते है, इनकलाब! इनकलाब भूल रहा है कि इनकलाब की उमर हो चली है, इनकलाब ये भूल गया है कि उनका दवाईया चलना है, इनकलाब ये भूल गया है कि उनको अपना ध्जान रखना है, इनका है सारी, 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 नहीं यहां का तो प्लान चॉपट हो गया ना, हमें हमारे तरीका से न पटने दीजिये ना, दे दीजे हमको केस. Excuse me. संतु जी, भौ, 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 तरिकाल. मेरे पास एक प्लान है. अब मैं जाओंगी पाल की ओफिस जॉप के लिए. और मुझे जॉप फट से मिल जाएगा. क्योंकि पब्लिकेशन सॉफ्वेर में बहुत अच्छे से जानती हूं जो इस जॉप के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. मैडम सर को सिखाने की बहुत कोशिश की, पर नहीं सीख पाई वो. बस एक बार पाल के ओफिस में एंट्री हो जाए, उसके बाद मैडम सर ने जो काम अधूरा छोड़ा था, वो मैं कंप्लीट करूँगी. ओकी? पाल के खिलाफ सबूपने जाए और पाल जेल में. केस सॉल्ट. संतू. यह जो तुमने पहन के रखा उसका कोई फाइदा नहीं है. वापस करना है भाडे काय उतार के रख दो. तो मतलब मैं ना समझा हूँ. हाँ. मैडम सर पिख्या सोचा है आपने, आप केस हमें दे रही हैं. करिश्मा सिंग, प्रॉबलम आप में नहीं, आपके तरीकों में है. जो हमें नहीं लगता कि इस जन्नम में कभी भी बदल पाएंगे. यह इस तरह कि लड़ाई, जगडा, वाइलेंस इन सारी चीजों से ना हम पहले इतफाक रखते थे और आज रखते हैं. जानते है मैडम सर, पर दोनों का मकसद तो एक ही है ना, डॉली को इनसाफ दिलाना. वो चाहे आपके जजबाद से मिले या हमारे लाथ से. कभी-कभी ना मैडम सर, लाथ जजबाद से जादा असरदार होती है. हमें अपने तरीका से निपटने दीजे, ऐसा जादू का छड़ी चलाएंगे ना हम, कि उस जूट का टोपी में से ना, सच का कभूतर भाराएंगा. आपने कुझे बुलाया माम? येस, हाओ. ये कुछ पेपर्स हैं? इन पर तुम्हारे सिगनेचर चाहिए. ये क्या है? इस पर लिखा है कि ऑफिशिली अब तुम्हारा केस करश्मा सिंग हैंडल करेंगे. क्यों? मतला मैं चाहती हूँ कि मेरा केस आप देखे. आइनो, आइनो, हम चानते हैं ये तुम ऐसा ही चाहते हो लेकिन कुछ ऐसा हो गया है जिस वजे से अब मजबूरन ये केस करश्मा सिंग ही हैंडल कर सकती है. लेकिन डोंट वरी. जैसा कि हमने तुमसे पहले कहा था, करश्मा सिंग भी उतनी ही efficient है. हम दोनों में इसे कोई भी हो, इनसाफ तुम्हें जरूर मिलेगा. का सोच रही हो तुम फटा-फट साइन कर दो. इनसाफ तुमको दिलाएंगे और डंके की चोट पे दिलाएंगे हमारा वादा है. और इस सारा शेहर जानता है करश्मा सिंग अपने वादागा कितना बख्खी है ये. ये लो. मैडम सर्थ, आपके फातिमा वाले नंबर पर पाल का फोन आ रहा है. क्या? जी. हलो? फातिमा देखो हमें पता है कि आपने फेक डॉकुमेंट्स बनवाई थे ताकि आपको जॉब मिल सके. हाँ सर्, दरसल हमने वो मैंने जो है फेक डॉकुमेंट्स इसलिए बनवाई थे क्यूंकि ये नौकरी हमारे मेरे लिए बहुत जरूरी है. इसलिए मुझे ये सब करना पड़ा, I'm so sorry. ये जोब अब भी आपको मिल सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको कुछ करना होगा. जी सर, मैं ये जोब पाने के लिए कुछ भी करूंगी. जी सर, मैं ये जोब आजाओंगी, बिलकुल आजाओंगी. थैंकियो सो मुझ सर. ग्रेट न्यूज, हमारे पस अब भी एक और मौका है. पाल ने आज शाम को हमें उसके ओफिस में बुलाया है हमारी जॉब वापस देनी के लिए. शाम को पांच बजे पूरा ओफिस टाफ चला जाता है, इसलिए उसने आपको अखेले में बुलाया है. इग्जैक्ली, इसका मतलब वो हमें, यानि कि फातिमा को एक अखेली बे-सहारा लड़की समझ कर उसके साथ बत्तमीजी करने की कोशिश फिर से करेगा. और इतना अच्छा मौका उसके खिलाफ सबूत इखटा करने काम अपने हाथों से जाने नहीं दे सकते, करश्मा सिंग. जॉली, अब तुम्हें एफ़ाया ट्रांसफर करने की कोई ज़रवत नहीं. अब ये केस हमी सॉ.. अब करश्मा सिंग.. हमें लगता है कि ये के सब हमें ही सॉॉल्व करना चाहिए. I'm so sorry. I hope you understand. All the best, madam sir. कौफे लेजे. जी, sir. देखे, गलती तो आपने की. लेकिन हमारी माने हमें सिखाया.. कि कोई एक बार गलती करे तो उसे दूसरा चांस मिनला चाहिए. चांस तो हम आपको देखे. कैसा निरलज, बेशरम, बेहया बिगहरण टाइप का आदमी है.. कुदत मौका के ताड़ में बैठा हुआ है.. अब बीच में अपनी मा को लाकर उनको बदनाम कर रहा है.. मात्याजी.. बेशरम.. लेकिन हमारी एक शर्त है.. शर्त? कैसी शर्त, sir? हमारी मा कहते थी कि.. बिजनेस में हिसाब जो है क्लियर होना चाहिए.. यह गिमिन टिक.. कुछ हम आपके लिए करें.. कुछ आप हमारे लिए करें.. हम आपको नोकरी देंगे.. बदले में आपको हमें कुछ देना होगा.. आप कहना क्या चाहते है, sir.. एक स्टार्स.. ओफिस के बाद.. वही.. एक दूजे के लिए.. अकेले हाँ.. अकेले तो.. जवाने दिवाने.. समझ कहें ना.. समझ रही हूँ, sir.. बहुत अच्छे से.. आपको भी और.. आपकी घडिया मेंटालिटी को भी.. हमद गयसे भी तुमारी मुझ से इस तरह से बात करने की.. हा.. समझते क्या.. मुझे क्या समझ रखाए तुमने.. संतु.. ये सब रेकॉर्ड हो रहा है न.. हो रहा हो रहा.. दूद की धुली हुई तो नहीं या.. तभी तो आपके पती ने आपको तलाग दिया.. अच्छा हुआ जो डिवोर्स दिया.. क्योंकि आप जैसी खूबसूरत चीज को तो.. महल जैसा होना चाहिए.. कोई भी देख सके.. चाहा सके.. छूद सके.. ये पती नाम की चीज नहीं होने चीज.. जो उपर साब बन कर कुंडली मार कर बैठा रहे.. क्या बखवास कर रहे हो तो.. मैं अब ही जाओंगी और पुरी दुनिया के सामने तुमारी असलिया दिखाओंगी.. बताओंगी कि इतने घड़िया इंसान हो तो.. जाही.. हम तो आपके फायदे की बात करें.. और आप देखे कैसे गुस्सा हो रहे ही.. सवाल बताने का नहीं है स्वीटार्ट.. अब नास लेना मुश्किल हो गया उसका.. जिन्दगी जहन्दूम कर दी उसकी हमने.. आपकी भी कर सकते है.. हम जो चाहें वो कर सकते है.. अडम से सब्डूत मिल गया.. सुंदर सरस्वादी पाल.. तुम्हारा खेल खत्र.. मैडम से.. मैडम से.. ठीक तो है.. ठीक तो.. क्या वाणने है.. कॉफी.. तुम्हे कॉफी में कुछ मिला है.. मैडम से.. हमारे.. हमारे.. चुप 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 चुप.. हमारी बात चुप चाहप मान चाहओ.. दॉली को तो हमने सिर्फ ओफेस में बदनाम किया.. तो ौक पूरे शेहर में व्यष्यं चुम्हे एस है.. रूबRI.. मारी summer love.. मारी झरन को टुप चुप!! म pilgrimage से.. पश्म! मम हारे.. मैडम स nue.. मारी थम्हा से.. चबहे दूब RAW मैडम से.. मैडम से.. मैडम से.. का संजे तुमनंनो थुध इछो लिया बिटा तुम तूanka है तुमको का है तुमको कहे तुमको खूद तुमको कर्ड़। करिषमा संझ रोक जाईए कर्ड़। माडम व्हों कई खुछ भी होता ना हम बत पर्सनल ले 125 संझ तुमने तुप भूद यहा हूं। कैसे पूद्धीज रूख जाईए। आच तो तुम कई.. मेरी दॉख अरश तुम करेंगे.... उसके खिलाब सबूद मिल गया है। कानून को अपने हथ में मत लीजी.. केस सॉल भूगिया है। नहीं मैंड़शा.. हमारा केस भी दूसोर? ्टने भैंग!! माहीं क striटॉँ एँ, हमाच केसा भी जुई रॉको गरिष्मतिन उच ब्रॉुच्छ ब्रॉ४च्छ गरिष्मतिन करिशमा सिक्ट करिशमा सिक्ट करिशमा सिक्ट कर दो जाए कि इतना मारेंगे उससर जानवारा मैडम सर इसने इसने весучाने Zelda, इसने हाप्ते ह tonesए जात पर हाथ डालाएंका ऑफकाण पॉतेगे हैां इसका तो आजधेगे को अंज़ खाळ देंगे हैं nichts, Karishma cyc .K kijken से render our little conversation eman, W STEM से किसको किसको मारेंगे अखे, जो हेちは print अभूसे हों है अब इसको मरेंगी इसके जैसे पचास और कड़े हो जाएगे तो इसको मारना हमारे इस समस्या का सल्यूशन नहीं है करिश्मा सिंग तो मैं जब सहराज आपके जचबात नहीं आज हमें कुछ पोलना है अमा उठो, उठो आप तब का दो मिनिट चाहिए हम हमें करिश्मा सिंग ऐसा है ठाना जानकुदबूरा इस इंसान को सब अच्छे से देख लो एक बड़ सब देख लो इसका चैरा अच्छे से क्योंकि अब इसका चेरा ना देखने लायक बचे का नहीं क्योंकि ये भाई साथ का मानना है कि जो एक अकेली आउरत होती है, वो चरत्रहीन होती है, उसका कोई क्यारेक्टर नहीं होता, ऐसा ये कहते हैं, उसके साथ कोई कभी भी कुछ भी कर सकता है, एक कैमरे भाई साथ, इधर आईया, इधर आईये, जितना भी लोग अभी हमको द करिशमा सिंग का और ये सारा शहर जानता है कि करिशमा सिंग अपने बादा का कितना पकी है, बस तो इसे धंकी समझने की गल्ती मत करना, ये दिमाग में अच्छे से बिठा ले हो, इस दिमाग में ये बात होनी चाहिए सब क्योंकि, आज, आज से हर एक बेसारा औरत के खड़े रहेंगे एक अकेली औरत मौका नहीं होती जिम्मधारी होता है हम सबको ये बात समझना पड़ेगा और उस और अचाफ दिलाना वगा कि वो और अकेली नहीं है कि हम उसके साथ हैं, वो अकेली नहीं हैं, हम उसके साथ हर पल है, हर एक सेकंड है, समझ कैसे सब की सब, आज की बाद जितनी भी औरते आज हमें देख रही हैं, हम सब को बोलना चाहेंगे कि अब से अगर कोई भी आपके साथ ऐसा नाजायस हरकत करता है ना तो आप दरियेग क्योंकि आप अकेली नहीं हैं, हम आपके साथ हैं, किसी ने भी अगर ऐसा घटिया हरकत अब किया, लड़की पर आँख डाला, तो मैया कसम वो हाल करेंगे ना हम उस इंसान का, कि इतना मारेंगे, इतना मारेंगे, कि जब भी दर्द में वो मूँ खोलेगा, तो एक ही बात बूलेगा, तरोगा जी देखे तो बहुत, मगर तुम साना देखा, की, मैटम, जैहिंद, जैहिंद, क्या बात है, आज सब लोग टाइम पे एक दम हाँ, आप एक बार न्यूस पेपर तो पढ़ी है, मैटम, आप लोग टाइम पर आएं, ये बात पेपर पे छप गया है, जैहिंद, करिश्मा सिंग, क्या बात है, हर जगा आप ही के चर्चे है, सारे न्यूस पेपर, सच में, I am very proud of you. धन्यवाद मैडम सर, बहुत अच्छा लगता है, जब आप कुछ कहती हैं तो, हमें बहुत बहुत अच्छा लगता है, आप धन्यवाद हमें कॉल करने के लिए. अरे, कमाल करती हैं आप, हम कैसे फोन नहीं करते, करिश्मा सिंग, एक बात कहें, as a senior? हाँ, जी-जी, मैडम सर, बिल्कुल कहिए ना. अब आप एक थाना इंचार्ज है, पूरे थानी के जिम्मेदारी आप पर है, and that's a big deal. हमारी अडवाइस यह है कि अब आपको, finally, थोड़ा सा पेशन से काम लेना सीख जाना चाहिए. मारपीट का कोई फाइदा निये है, वाइलेंस से कभी कोई solution नहीं निकलता करिश्मा से. आपको नहीं चुना, आप पर भरोसा नहीं किया, पर आज इस बात की खुशी है कि आखिर कार मेरा केस आपने सॉल्व किया. अगर ये केस हसीना माडम सॉल्व करती, तो सिर्फ मुझे इंसाफ मिलता. पर आपने उस पाल का जो हाल किया है, उसके बाद कोई भी, किसी भी अकेली बेसहारा लड़की को गंदी नियत से चुने से पहले हजार बार सोचेगा. आपने सिर्फ मुझे जस्टिस नहीं दिलाया है, बल्कि इस चहर की उन हजार अकेली लड़कियों को, जो किसी ना किसी पाल का शिकार थी. आप उनके साथ हैं, करिश्मा सिंग उनके साथ हैं, उन सभी मैलाओं के और से आपके लिए एक सेलिट तुप बनता है. थन्यवाद, अब ध्यान रखेगा अपना और कोई दिक्कत हो, तो हमारे पास फटाक से आईएगा. पकान, चलिए. सुना आपने मैडम सर, क्या वी भी आपको लगता है कि हमने जो किया वो गलत था? क्या हिंसा का रास्ता हमेशा गलत होता है? एक बात बताएए मैडम सर आप हमें, जब हमारे घर में जहरीले कीड़े से कुछ भी हो. का है? वो भी तो हिंसा हुआ ना. लेकिन फिर भी हम करते हैं. वो इसलिए करते हैं क्योंकि हम नहीं चाते हैं कि हमारे घर वालों को जहरीले कीड़े से कुछ भी हो. हम चाते हैं कि हमारे घर वाले हमेशा सुरक्षित रहें. हमारे घर वालों के लिए कुछ करतव्य होता है हम उसका पालन करते हैं. ठीक उसी तरह मैडम सर. हमारी वर्ती और हमारे समाज के लिए हमारा जो करतव्य है हम उसका पालन करेंगे. फिर चाहे कोई हमारे साथ हो या हमारे खिलाफ हमसे सहमाद हो या हमसे असहमाद हमें कोई नहीं पड़ता है जितना अभी कीडा sonra भड़ा है कि उस सब को मार कर भार भैग देंगे ताकि हमारा समाज शुरक्षित रहे एक बार फिर से माडम सर दिल से आपने हमें कॉल किया हमें बहुत अच्छा लगा उसके लिए धन्यवाद जय हिंद जय हिंद